नमस्कार, मैं Himanshu Mishra और आप देख रहे हैं THE INSIDE STORY। तो कहा जाता है कि उत्तर प्रदेश से ही दिल्ली का रास्ता निकलता है, यानी कि दिल्ली की सत्ता अगर पानी है तो उत्तर प्रदेश में जीत हासिल करनी होगी। यहां की जो 80 लोकसभा सीटें हैं उन पर अपना कब्जा जमाना होगा। भारतीय जनता पार्टी ने उत्तर प्रदेश में ज्यादातर सीटों पर अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है। उनके सहयोगी जो हैं, यानी कि जो एनडीए खेमा है, उसके लिए भी सीट शेयरिंग का फॉर्मूला तय हो चुका है। तमाम परिस्थितियां चल रही हैं, लेकिन इस बीच कुछ सीटें ऐसी हैं जिन पर अभी भी पेच फंसा हुआ नजर आ रहा है। भारतीय जनता पार्टी ने उन पर अब तक उम्मीदवार घोषित नहीं किए हैं। मसलन कैसरगंज की सीट है, वहां से Brijbhushan singh सांसद हैं, चुनकर आते हैं, लेकिन जिस तरह का पिछले कुछ वक्त में उनके साथ सिनेरियो रहा है, जो पहलवानों को लेकर जो आरोप उन पर लगे हैं, उनसे कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी असहज होकर, वो ऐसे नेता हैं जो पहली लिस्ट में जिनका नाम घोषित हो जाना चाहिए, लेकिन अब तक नहीं हुआ है। 10 अब तक जो लिस्ट है वो भारतीय जनता पार्टी की जारी हो चुकी है, लेकिन अब तक उनका नंबर नहीं आया है। क्यों नहीं आया है, यह बड़ा सवाल है। और भी सीटें हैं, रायबरेली की सीट हो, भदोही की सीट हो, तमाम सीटें हैं जिन पर अब तक क्लियरिटी नहीं है। ये क्लियरिटी ना होना क्या दिखाता है, इसके क्या मायने हैं, आज समझने की कोशिश करेंगे। डॉक्टर Sanjeev Trivedi जी वरिष्ठ पत्रकार हमारे साथ हैं। संजीव जी, बड़ी सीट अगर कही जाए तो वो कैसरगंज की ही है। Brijbhushan singh, अब तक क्लियरिटी नहीं है कि क्या होगा। जैसे कि पहले कहा जा रहा था कि वरुण गांधी को लेकर नहीं है, मेनका गांधी को लेकर नहीं है, वो सब सॉल्व हो चुका है, लेकिन 10 लिस्ट आना और उसमें अब तक जिक्र ना होना कैसरगंज की सीट का या फिर Brijbhushan singh का क्या दर्शाता है?
देखिए, 80 लोकसभा सीटों में से अभी तक भारतीय जनता पार्टी ने 70 लोकसभा सीटें घोषित कर दी हैं और आप जानते हैं कि 5 सीटें सहयोगियों को जा रही हैं और अपनी 70 में से एक सीट भी सहयोगी को जाएगी।
हम्म,
संत कबीर नगर की सीट संजय निषाद की पार्टी को जा रही है।
हम्म,
तो 5 सीटें अगर सहयोगियों को, 70 सीट अपने सिंबल पर, 75 सीट की घोषणा हो चुकी है, बच गई 5 सीट जिसको लेकर इंतजार चल रहा है। और उन 5 सीटों में फिरोजाबाद की एक सीट है, एक सीट देवरिया की है, एक सीट भदोही की है, एक सीट रायबरेली की है और एक सीट कैसरगंज की है।
हम्म, हम्म,
5 सीटें बची हुई हैं। इसमें अपनी अपनी वजहों से सबको पता है कि इस सीट पर उम्मीदवार क्यों नहीं दिया जा रहा है, पर एक सीट है जहां उम्मीदवार भी तैयार है, और वो लगातार अपनी रणनीति बना रहा है, अपने सहयोगियों, मित्रों, समर्थकों से लगातार संपर्क में है और इंतजार कर रहा है कि हमारा नाम जल्द घोषित करिए, और वो है बृजभूषण सिंह।
हम्म।
Brijbhushan Sharan Singh एक ऐसे उम्मीदवार के तौर पर कैसरगंज में हैं जो उस क्षेत्र से, चाहे वो गोंडा हो, चाहे वो बलरामपुर हो, चाहे वो कैसरगंज हो, लगातार उन्नीस सौ इक्यानवे से एक आध दफे बीच में अगर आप छोड़ दें तो वो अपना चुनाव जीतते चले आए हैं और कोई कारण नहीं है कि उनको टिकट न मिले। लेकिन, और वो जो लेकिन है वो आप जानते हैं, आपने बताया कि उनके ऊपर आरोप लग गए, आरोप जो कि महिला पहलवानों ने लगाया और वो बहुत ही बड़ा इशू बन गया था।
हम्म।
दिल्ली में जंतर मंतर पर उन महिला पहलवानों का उतने दिन वो आंदोलन चलना और फिर किस तरह से उन्हें खींच कर हटाया गया और किस तरह से जाट समुदाय में एक गलत संदेश गया। लेकिन उस वक्त भी और आज भी एक बहुत बड़ी फैक्टर है जो Brijbhushan Sharan Singh के खिलाफ किसी भी तरह का एक्शन लेने में भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व के हाथ रोक देती है, और वो है Brijbhushan Sharan Singh का दबदबा। उत्तर प्रदेश में खासतौर पर जिस क्षेत्र से ताल्लुक रखते हैं Brijbhushan Sharan Singh, उस क्षेत्र में दबदबे का बड़ा वैल्यू है।
हम्म। हम्म।
विनेबिलिटी दबदबे से आती है। जिताऊ उम्मीदवार वो होता है जिसका दबदबा होता है। कोई व्यक्ति यूं ही लोकसभा के चुनाव में खड़ा नहीं हो सकता है, जीत नहीं सकता है। कोई पार्टी उनके ऊपर कभी अपना दाव नहीं लगाती है जिनका दबदबा नहीं होता है। और ऐसे में आज की तारीख में कैसरगंज से भारतीय जनता पार्टी के पास कोई दूसरा उम्मीदवार नहीं है। नैतिकता का तकाजा है कि विवादित उम्मीदवार को जरा पीछे किया जाए, टिकट नहीं दिया जाए। तकाजा चुनावी भी है, केवल नैतिकता की बात नहीं है।
हम्म।
चुनावी तकाजा यह है कि अगर आप Brijbhushan Sharan Singh को टिकट देते हैं तो जाट समुदाय वो आपके खिलाफ फिर से पेशबंदी करेगा, गोलबंदी होगी, बहुत सी बातें कही जाएंगी और ये कहा जाएगा कि आपने Brijbhushan Sharan Singh को टिकट देने के लिए पूरे जाट समुदाय को आपने पीछे ढकेल दिया, नीचा दिखा दिया। और इस रिस्क को कवर नहीं करना चाहती भारतीय जनता पार्टी। उसने अभी जयंत चौधरी से, जो जाट बहुल पार्टी ही कही जाती है, उनसे गठबंधन किया है और बातचीत के क्रम में यह बात भी सामने आई थी जब दोनों के बीच समझौता हो रहा था।
हम्म। बिल्कुल।
इसके अलावा पूरा का पूरा हरियाणा है, दिल्ली की कई सीटें हैं जिस पर जाट मतों का अपना दबदबा है।
हम्म।
आसपास के सीट जैसे कि नोएडा, गाजियाबाद, फरीदाबाद, गुड़गांव, ये सब एनसीआर की जो सीटें हैं इसमें कम या ज़्यादा जाट मत अपने आप में मायने रखते हैं।
हम्म। हम्म।
और ऐसे में उस एक सीट के लिए क्या इतना बड़ा रिस्क लेना चुनावी तौर पर सही रहेगा? और यही दुविधा है कि आज तक कैसरगंज की सीट पर घोषणा नहीं हो पाई।
सिर्फ एक चीज ने, एक एक पहलवानों के आरोप ने चीजों को इतना कॉम्प्लिकेटेड बना दिया है कि अब अगर नहीं देंगे टिकट brijbhushan singh को तो उनका दबदबा सिर्फ कैसरगंज तक ही सीमित नहीं है, आसपास की बहुत सारी ऐसी सीटें हैं जिन पर वो अपना प्रभाव डाल सकते हैं। तो क्या इन पाँच छः सीटों के लिए भारतीय जनता पार्टी इतना सोच समझ रही है? क्योंकि अगर टिकट काटना ही है तो फिर क्योंकि आपको एक एक समुदाय है जो आपसे गुस्सा हो जाएगा अगर आपने टिकट दिया, और एक तरफ कुछ सीटें हैं, अगर आपने टिकट नहीं दिया तो उन पर प्रभाव पड़ जाएगा। तो क्या भारतीय जनता पार्टी चूज करेगी इन दो चीज़ों में से, एक समुदाय की नाराजगी या फिर कुछ सीटें गंवाना?
देखिए, एक बयान विशेष की वजह से प्रज्ञा सिंह ठाकुर भोपाल से उन्होंने जायंट किलर के तौर पर दिग्विजय सिंह को हराया था 2019 के चुनाव में, आपको याद होगा।
हम्म।
उनकी टिकट बिना कुछ सोचे काट दी गई।
बिल्कुल।
कुछ ऐसे ही बयानों के कारण कहा जाता है कि नवीन कतील कर्नाटक में उनकी टिकट कटी, हेगड़े उनकी टिकट कटी, जिसने भी विवादास्पद बयान दिया टिकट काट दी गई, जो भी विवादित चेहरा दिखा टिकट काट दी गई।
हम्म हम्म। हम्म।
रिस्क नहीं लिया जा रहा है कि कोई कल को उठकर खड़ा हो जाए और ये कहे कि देखिए भारतीय जनता पार्टी जीत के लिए नैतिकता के साथ समझौता कर रही है।
नहीं नहीं नहीं, ये ये जो गठबंधन हो रहे हैं वो नैतिकता के किस आधार पे हो रहे हैं?
पर ये सारे मानदंड जो है, बात भारतीय जनता पार्टी की हो रही है।
<laughs>
भारतीय जनता पार्टी अपने आप को दूसरों से अलग, पार्टी विथ अ डिफरेंस दिखाती है और ये कोशिश करती है कहने की हम सबसे अलग हैं, देखिए बाकी लोग जिनके साथ हम गठबंधन करते हैं मानते हैं वो इस तरह के मामले होते हैं, पर उनकी ही पार्टी विशेष में आपको याद होगा प्रधानमंत्री ने कहा था मैं माफ नहीं कर पाऊंगा प्रज्ञा सिंह ठाकुर के लिए, और लोगों ने कहा कि क्या किया उन्होंने, वो सांसद तो है ही, क्या हुआ, पार्टी में तो है ही, लेकिन उनके मन में बात रही शायद और उनकी टिकट कट गई।
हम्म। हम्म।
प्रज्ञा सिंह प्रज्ञा सिंह ठाकुर मजबूत उम्मीदवार थी, शायद इस बार भी जीतती, लेकिन वो टिकट उन्हें तो नहीं दी गई। पर ये सारे मानदंड, ये सारे गुणागणित जो हैं, वो कैसरगंज आते आते फेल हो जा रहे हैं।
हम्म।
कैसरगंज में कोई नैतिकता का मानदंड नहीं चल रहा है। कैसरगंज के अंदर यह भी नहीं चल रहा है कि अगर कोई विवादित व्यक्ति है तो उसे टिकट नहीं।
टिकट नहीं देने का जो एक सवाल है, उस पर नेतृत्व ने बड़ा मन बना लिया था पहले ही कि नहीं, इनको टिकट नहीं दिया जाए। उसके पहले मन बनाया था कि इनके ऊपर एक्शन होना चाहिए, पर न वो एक्शन तरीके से हो पाया, पार्टी के स्तर पर भी नहीं हुआ।
हम्म। हम्म।
और जब टिकट देने की बारी आई है तो आप उस निर्णय को केवल टालते चले जा रहे हैं। उस पर अभी तक निर्णायक कोई फैसला नहीं लिया जा सका है। और आप देखिए, उसकी एक वजह खास है। उसकी खास वजह यह है कि भारतीय जनता पार्टी आज की तारीख में टिकट काट दे, समाजवादी पार्टी बैठी हुई है, वो इंतजार में है, उसने अपने उम्मीदवार की घोषणा नहीं की है।
हम्म। हम्म। हम्म।
कैसरगंज पर क्या होता है वो उसका इंतजार कर रही है।
अच्छा, लखीमपुर खीरी में टेनी साहब को तो दे दिया गया, जबकि एक वो किसान समुदाय को लेकर, मतलब किसान समुदाय का उनको लेकर जो गुस्सा है, वो जिस तरह का कांड हुआ कि उनके बेटे ने कहा जाता है गाड़ी चढ़ा दी किसानों पर कथित तौर पर, तो वो अभी मामला तो चल ही रहा है खैर, तो उनको टिकट दे दी गई। तो क्या उनका रसूख और इधर जो brijbhushan singh हैं उनके रसूख में कोई फ़र्क है, या फिर वो एक समुदाय को लेकर जिस तरह महिलाओं, महिला पहलवानों ने जो आरोप लगाया, इधर किसान आरोप लगा, तो कैसे कंपैरिजन, कंपैरिजन अगर करें तो कैसे देखें? एक तो टिकट दे दिया गया, दूसरे पर इतना विचार क्यों किया जा रहा है?
देखिए, अजय मिश्र के साथ एक छोटी सी बात है जो शायद उनको बेनिफिट ऑफ डाउट दे रही है कि उनके बेटे ने वो गलती की है जो सबने विजुअल्स में देखा है।
हम्म। हम्म।
अक्षम्य अपराध है और उनके बेटे को बेल मिलने के बाद वो कहाँ है किसी को पता नहीं है, उसे एकदम पब्लिक व्यू से गायब कर दिया गया है।
हम्म।
और उस घटना विशेष के लिए कोई उन्हें माफ नहीं कर सकता है। लेकिन उनके पिता इस बात को लेकर के बच जाते हैं कि उनके परिवार के द्वारा यह कृत्य किया गया। यहां brijbhushan sharan singh पर सीधे-सीधे आरोप लगे। आरोप साबित होंगे नहीं होंगे ये तो समय का मामला है, पर क्या होता है कि एक ऐसी पार्टी जो कि पिछले दस सालों से सत्ता में है, वो चाहती है कि उसके ऊपर नैतिकता का जो आवरण है वो बना रहे, वो हटे नहीं।
हम्म।
अब वो टिकट काटना तो चाहती है कैसरगंज से brijbhushan sharan singh का, पर काटे कैसे? उसे पता है अगल बगल की पांच से छह सीटें हैं, वो प्रभावित हो जाएंगे।
हम्म।
गोंडा से लेकर श्रावस्ती तक सौ स्कूल हैं, शिक्षण संस्थान हैं जो उनके चलते हैं। उसमें जितने पढ़ने वाले हैं, पढ़ाने वाले हैं, वो एक्टिवली सभी क्षेत्रों में चुनाव लड़वाते हैं, एक्टिवली काम करते हैं।
हम्म।
उन्होंने अपने दम पर एक नेटवर्क तैयार किया है, इलेक्शन विनिंग मशीन कही जाती है Brijbhushan Sharan Singh की, जिसके दम पर वो किसी भी दल की टिकट को लेकर के वो चुनाव जीत जाते हैं।
हम्म।
उनका टिकट काट दिया गया था, पत्नी को दिया गया, पत्नी जीत गई।
हम्म।
वो कभी समाजवादी पार्टी से जीते, कभी भारतीय जनता पार्टी से जीते। 2013 तक तो समाजवादी पार्टी में थे, उसके पहले भारतीय जनता पार्टी में थे, उसके पहले समाजवादी पार्टी से टिकट उन्नीस सौ इक्यानवे से लगातार वो बनते चले आ रहे हैं। और सोचिए कि आज की तारीख में छियासठ सड़सठ साल के हैं, तो कब से वो कितनी कम आयु से जीतते चले आ रहे हैं। एक कॉम्प्रोमाइज फॉर्मूला लाया गया और कॉम्प्रोमाइज फॉर्मूला ये था कि आपके परिवार में किसी को टिकट दे दिया जाए।
हम्म।
उनके बेटे भी विधायक हैं अभी, उनके दूसरे बेटे उत्तर प्रदेश कुश्ती संघ के अध्यक्ष हैं, उनकी पत्नी भी सियासत में है। एक बार तो वो जीत भी चुकी हैं सांसद का चुनाव, जब उनका टिकट कट गया था उनकी पत्नी को दे दिया गया था। लेकिन इस बार उन्होंने इस बात को मंजूर नहीं किया। शायद उन्हें यह लग रहा होगा कि अगर इस बात को मंजूर कर लिया जाए तो ये एक तरह से अपने अपराध को एक्सेप्ट करने जैसा हो जाएगा, स्वीकार करने जैसा हो जाएगा।
स्वीकार। हम्म हम्म बिल्कुल।
तो उन्होंने इस बात को नहीं माना और वो और एक्टिवली अपने समर्थकों से, अपने लोगों से मुलाकात करने लगे हैं। और वो जो उनकी सक्रियता है और आसपास के तीन चार जिलों में सक्रियता है, प्रभाव लोग कहते हैं अयोध्या तक जाता है,
हम्म।
तो उनकी सक्रिया ने सक्रियता ने थोड़ा परेशान कर रखा है।
अच्छा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ संसद में कई बार वो देखे गए हैं बातचीत करते हुए, तो उससे लगता नहीं है कि उनको लेकर भारतीय जनता पार्टी का जो शीर्ष नेतृत्व है उसमें कोई नाराजगी या फिर इग्नोरेंस ऐसा कुछ है बृजभूषण को लेकर। अब वो उनके रसूख की वजह से या जो भी बात है, लेकिन वो दिखाई पड़ता है। ऐसे में टिकट होल्ड करके रखना आ, क्या दर्शाता है कि अभी विचार विमर्श चल रहा है या फिर उस पर सस्पेंस जानबूझकर बनाया जा रहा है कि उस पर बात हो?
नहीं, देखिए, प्रधानमंत्री के साथ जिस तरह से उनके पहले संबंध रहे होंगे वैसे तो अब नहीं है, किसी के साथ नहीं है। और ये मुझे संसद में कई बार देखने को मिला कि वो अलग थलग तो हो गए हैं, अलग थलग पड़ गए हैं।
अच्छा। हाँ, क्योंकि आप कवर भी करते हैं, आप बेहतर बता सकते हैं।
हाँ, तो मैंने देखा उनसे और मैं कई बार उनसे बात करता हूँ जाकर, उनसे समझने की कोशिश करता हूँ कि उनके मानस में क्या चल रहा है।
हम्म। हम्म।
और देखिए, जो मामले हैं धीरे धीरे वो उन्हें सलटते जा रहे हैं। और आपने देखा कि कुश्ती संघ में उनके ही संजय सिंह कहे जाते हैं कि, कि करीबी है, वो जीते, फिर हाँ सस्पेंड हुआ, फिर वो बहाल भी हो गया।
हम्म। करीबी बिजनेसमैन कहे जाते, मतलब साथी वगैरह थे। हम्म।
तो अपनी लड़ाइयाँ धीरे धीरे वो जीतते चले जा रहे हैं, लेकिन कोर्ट अदालत वाला मामला तो पेंडिंग है।
हम्म।
और दूसरा है समाज विशेष, यानी कि जाट समुदाय जो है उसकी अपनी एक नाराजगी। वो पूरी तौर से पूरा जाट समाज नाराज हो जाएगा ऐसा नहीं है, लेकिन यह है कि एक बहुत बड़ा हैंडल मिलेगा विपक्ष को कि वो अचानक से जैसे ही टिकट उनके नाम का घोषित होगा वैसे ही कुछ दिन के लिए ये चलेगा।
हम्म।
और ऐसे में जबकि आप इतने करीब हैं टिकट के, इतने करीब हैं टिकट के प्रथम चरण के मतदान के, तो रिस्क नहीं लिया जा रहा है।
हम्म।
खास तौर पर इसलिए भी कि पहले चरण में पश्चिमी उत्तर प्रदेश है जो जाट बहुल है।
हम्म।
पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जाट बहुल जो क्षेत्र है उसके मतदान जो है शुरुआती चरणों में हो जाएंगे। हम कैसरगंज की बात कर रहे हैं, वो आखिरी के चरणों में मतदान है। तो ऐसे में क्या भारतीय जनता पार्टी कैसरगंज के टिकट की घोषणा के लिए पहले इधर का चुनाव हो दे, हो जाने देना चाहती है,
हाँ, ये हो सकता है,
ताकि हम जब घोषणा करें तो वो नाराजगी जो है उबल कर बाहर आ जाएगी और वो वोटों को प्रभावित करेगी पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, तो रणनीति के तहत उसे दबा लिया जाए।
हम्म। हम्म। जैसे कि rahul gandhi के मामले में हम लोगों ने जिक्र किया कि अभी अमेठी से शायद अगर वो लड़े तो अभी टिकट क्यों नहीं वो मतलब घोषित घोषित क्यों नहीं कर रहे हैं, शायद वही वाला मामला यहाँ पे भी अप्लाई किया जा रहा है।
घोषित हो रही, ये संभव हो सकता है क्योंकि उनकी टिकट को काटना काटना चाहती है भारतीय जनता पार्टी, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है।
हम्म। हम्म।
वो चाहती है कि हम काट दें टिकट, लेकिन उसकी जो कॉस्ट है, जो कीमत अदा करनी पड़ेगी, वो बहुत ज्यादा है।
हम्म। अच्छा, जीत,
उनकी टिकट काटने के पक्ष में जो जानकारी है योगी आदित्यनाथ भी नहीं है, वो नहीं चाहते, क्योंकि क्या है कि सेटअप बना हुआ है, वो खुद भी जीतेंगे, आसपास की कई सीटों में भी जीत को सुनिश्चित करने में बड़ी निर्णायक भूमिका निभाएंगे।
अच्छा, हम्म। हम्म।
वैसे व्यक्ति का टिकट काट करके आप अपने लिए मुसीबत क्यों मोल लें?
हम्म। हम्म।
और इसीलिए राज्य भाजपा का ये फीडबैक है कि नहीं भाई टिकट इनकी नहीं काटी जानी चाहिए। पर अब ये दुविधा जो है वो प्रधानमंत्री के स्तर पर निर्णित होगी अंततोगत्वा।
हम्म।
और आज जब नो रिपीट पॉलिसी साफ दिखाई पड़ रही है, आज जो दसवां लिस्ट आया है आपने उसमें देखा कि नौ उम्मीदवार घोषित हुए हैं टोटल, जिसमें से हाँ एक तो पश्चिम बंगाल से है उम्मीदवार और एक चंडीगढ़ से।
हम्म। हम्म, टोटल सात उसमें से bjp के हैं। हम्म। हम्म। किरण खेर का टिकट काट दिया गया है इस बार।
इन हाँ, और दोनों जगहों पर नए नए, किरण खेर की जगह संजय टंडन आ गए, बलराम जी दास टंडन बहुत बड़े नेता होते थे जनसंघ के, उनके लड़के हैं।
हाँ। हाँ। हम्म। उधर आसनसोल से एस एस आहलूवालिया।
आसनसोल से उन जी हाँ, उनकी सीट जो बर्दवान से हटा करके उनको लाया गया, उनकी तो टिकट काट दी थी पवन सिंह ने।
हम्म। पवन सिंह ने भी ऐलान कर दिया है उधर कि हम <laughs> अपने गृह
बड़ा इंटरेस्टिंग हो गया है। हालांकि आसनसोल में शत्रुघ्न सिन्हा का मैच नहीं है अहलूवालिया साहब।
आहलूवालिया साहब।
देखिए, वो भी बिहार से हैं, ऐसे अहलूवालिया भी बिहार से हैं, बिहार के बेगूसराय से उनका ताल्लुक है, मूलतः वहीं से आते हैं।
हम्म।
बहुत अच्छी मगही भोजपुरी बोलते हैं, बंगाली बहुत अच्छी बोलते हैं, और सिख होने के बावजूद जो है वो बिहार को कुछ उसी तरह से जानते हैं और रचे बसे हैं जैसे कि आम दूसरा बिहारी होता है।
हम्म।
शत्रुघ्न सिन्हा तो बिहारी बाबू ही है, पर वहाँ मसला जो है वो है टीएमसी का।
हम्म।
टीएमसी की जो मशीनरी है उसका है, और वो बहुत आसान नहीं होगा। नॉर्थ बंगाल में भारतीय जनता पार्टी मजबूत तो है, लेकिन अगर सामने मजबूत उम्मीदवार है शत्रुघ्न सिन्हा जैसा तो टीएमसी से दिक्कत होगी।
हम्म। अच्छा, उत्तर प्रदेश में
पर सात सीटें, जैसा कि मैं कह रहा था, सात सीटें उत्तर प्रदेश की हैं, उसमें से मात्र दो हैं जो रिपीट है,
हाँ हाँ। हाँ, बाकी सारे टिकट काट दिए गए।
मछली शहर और कौशाम्बी।
हम्म।
इसके अलावा सारी सीटें जो हैं वो बदल दी गई हैं।
रीता बहुगुणा जोशी का टिकट काट दिया।
हाँ, रीता बहुगुणा जोशी कटना था वो।
<laughs> मतलब बड़े बड़े मतलब बड़े बड़े नाम, कोई बख्श कोई बख्श नहीं रहा, किसी को बख्श नहीं रही है BJP. जहां लग रहा है सस्पेंस लग रहा है वहां पे टिकट काटे जा रहे हैं। लेकिन एक होता है ना कि एक होती है न्याय की अदालत, जो सुप्रीम कोर्ट है, हाई कोर्ट्स हैं देश के अंदर, निचली अदालतें हैं, वहां पे फैसले होते हैं। एक कहा जाता है जनता की अदालत है। तो जनता की अदालत में brijbhushan singh कितने नंबर पाते हैं या नहीं पाते ये ज़्यादा मायने रखता है, क्योंकि इलेक्शन में हम लोग जा रहे हैं, इलेक्शन मोड में देश आ चुका है, तो ये ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। क्या जो न्याय का मंदिर है उसका इम्पैक्ट इस जो जनता की अदालत लगी है इस पे पड़ सकता है, कितना पड़ सकता है? अभी तक के हालात को ऑब्जर्व करें तो क्या लगता है? उसके बाद रायबरेली पे बात करेंगे।
देखिए, चार केसेस हैं उनके खिलाफ अभी brijbhushan singh के खिलाफ, उसमें से एक केस ये भी है, उनकी एफिडेविट कहती है।
हम्म।
तो चार केसेस के कारण, मतलब तीन केसेस के कारण तो आप नहीं काट रहे हैं उनकी टिकट।
<laughs>
भाई बहुत तमाम लोग हैं जिनके खिलाफ केसेस हैं, तो वो लोग लड़ रहे हैं और गंभीर केसेस वो लड़ रहे हैं।
बिल्कुल, और बहुत गंभीर गंभीर भी हैं। हम्म।
पर मसला यहाँ केवल केसेस का नहीं है, केसेस की काउंट का नहीं है, वो नेचर जो केस का है। और एक बहुत ताज़ा इतिहास आपने देखा कैसे बॉक्सर विजेंदर को ज्वाइन कराया गया, और जिस तरह से एक जाट समुदाय के बीच विश्वास को जीतने की कोशिश है, क्योंकि वो जानते हैं कि जाट समुदाय आज की तारीख में हमसे नाराज है।
हम्म। बिल्कुल।
हरियाणा में गैर जातीय राज, गैर जाट वाली राजनीति की जाती है भारतीय जनता पार्टी के द्वारा, जो सबसे ज्यादा जाट बहुल राज्य कहा जाता है।
हम्म।
बीस बाईस फीसदी जाट आबादी है या उससे भी ज़्यादा कही जाती है। वहाँ पर पहले खट्टर साहब को, अब नायब सिंह सैनी साहब को सीएम बना रखा है। हाँ, उसके अलावा जो जाट बहुल क्षेत्र है उसमें अभी जाकर के गठबंधन हुआ है जयंत के साथ, वरना किसान आंदोलन और ये तमाम चीजें जो है वो जाट समुदाय से निकले हुए आंदोलन हैं।
हम्म। हम्म।
तो बहुत ज्यादा माकूल जो है, बहुत बढ़िया एक जाटों के बीच भारतीय जनता पार्टी अपना जगह बनाने में अपनी सफल हुई है, ऐसा तो नहीं है। लेकिन एक दौर ये भी है कि जाट समुदाय ने लगातार सपोर्ट भी किया है भारतीय जनता पार्टी का, वो चाहे सत्यपाल सिंह की जीत में देखी गई, वो चाहे सतपाल सिंह के खिलाफ जयंत चौधरी खड़े थे और उन्हें हार मिली थी, वो चाहे मथुरा में हेमा मालिनी की सीट की जीत में देखी जाती है, वो चाहे मुजफ्फरनगर में संजीव बालियान की जीत में देखी गई, अजीत सिंह को ही हरा दिया, वो तो चौधरी चरण सिंह के लड़के थे लेकिन संजीव बालियान को जिता दिया गया।
हम्म। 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 बिल्कुल।
तो जाट समुदाय उत्तर प्रदेश में खासतौर पर नाराजगी के बावजूद भारतीय जनता पार्टी के साथ रहता है। बड़ा रिस्क ये है कि उसे कितना दूर तक नाराज किया जा सकता है, और अगर मान लीजिए कि ये प्रतिक्रियाएं आने लग जाएं, धिक्कार है, इस तरह की बातें आने लग जाएं, तो फिर बड़ी दिक्कत हो जाती है। और आप जो पीपल्स कोर्ट की बात कर रहे हैं वहां थोड़ी दिक्कतें होती हैं।
हम्म।
तो मुझे लगता है वेट एंड वॉच की पॉलिसी है, मनाने की भी पॉलिसी है, क्योंकि अगर वो मान जाते हैं तो भी वो सीटें जिता देंगे जिन सीटों के लिए उनको क्रूशियल माना जाता है, अगर वो मान जाते हैं तो।
हम्म।
लेकिन उनकी दिक्कत है कि मानने का मतलब हो जाता है कि अपराध को स्वीकार कर लेना, वो मानेंगे नहीं।
हम्म।
और ऐसे में समाजवादी पार्टी उनको पाती है या भारतीय जनता पार्टी उनको रिटेन कर लेती है। अगले 10-15 दिनों में सारी निगाहें कैसरगंज पे ही रहेंगी।
इसी चक्कर में उन्होंने अध्यक्ष पद से इस्तीफा नहीं दिया था फेडरेशन के, और क्योंकि अगर वो दे देते तो फिर यही हो जाता, साबित हो जाता कि आपने जो है कुछ ऐसा किया है जिसकी वजह से आप जा रहे हैं। अब अब टिकट को लेकर इस तरह की खींचतान है। एक राज्य, एक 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 जगह और है, एक सीट और है रायबरेली की। रायबरेली में क्या इंतजार किया जा रहा है कि कांग्रेस पार्टी पहले स्टेप ले, उसके बाद हम किसको उतारेंगे, या फिर कांग्रेस पार्टी किस उम्मीदवार को रखती है उसके खिलाफ हम क्या उतार सकते हैं, इसलिए अभी होल्ड करके रखा है रायबरेली की सीट को।
देखिए, हम कैसरगंज वाली बात में बस एक लाइन और जोड़ दें, उसके बाद रायबरेली की। वीरेंद्र सिंह मस्त, बलिया से उनकी टिकट कट गई,
हम्म।
बलिया से उनकी टिकट कट गई, नीरज शेखर को दिया गया।
हम्म।
बलिया पूर्व प्रधानमंत्री चंद्रशेखर, उनके लिए आधुनिक युग में जाना जाता है।
हम्म।
वैसे वो आप जानते हैं मंगल पांडे और चित्तू अवस्थी उनके लिए जाना जाता है जो स्वतंत्रता संग्राम के लिए के, और बागी बलिया, बलिया कहा जाता है।
हम्म।
और एक तरह से भारतीय जनता पार्टी ने पूरी जो समाजवादी पहचान थी प्रधानमंत्री, पूर्व प्रधानमंत्री चंद्रशेखर की, उसे आज अपना लिया, जैसे ही उन्होंने नीरज शेखर को उस जगह से टिकट दिया। तो अब वो जो टिकट कटी है वीरेंद्र सिंह मस्त की, वो भी जाति से राजपूत है, ठाकुर है, और अगर मान लीजिए कि टिकट काट ली जाती है brijbhushan sharan सिंह की, तो एक ठाकुर को और टिकट मिलेगी और भदोही की सीट अभी खाली है।
हम्म हम्म हम्म।
तो भदोही की सीट को खाली रखा गया है। फिर वीरेंद्र सिंह मस्त को, वो भी किसान नेता है, उनको ले आया जाएगा भदोही में, नहीं तो फिर कोई दूसरी जाति को अकोमोडेट करेंगे।
यानी कि समीकरण सेट करने की कोशिश की जा रही।
तो बस बचा कर रखा गया है। अब देखिए क्या होता है। अब बात रायबरेली की। देखिए रायबरेली में बड़ा स्पष्ट है कि भारतीय जनता पार्टी जो रणनीति है कांग्रेस की वो जान गई है। वो जान गई है कि rahul gandhi चुनाव लड़ने आ रहे हैं
हम्म। हम्म।
और rahul gandhi लड़ेंगे तो प्रियंका गांधी भी लड़ेंगी चुनाव, और पार्टी इन दोनों को लड़ते हुए देखना चाहती है।
हम्म।
खुद कहते हैं डरो मत डरो मत, तो डरने से काम तो चलेगा नहीं। एक बैकअप ऑप्शन के तौर पर पीलीभीत का चुनाव हो जाने दिया जा रहा है।
हम्म।
उसके बाद वरुण गांधी भी खाली है, वो इंतजार कर रहे हैं कि पीलीभीत का जो चुनाव है वो प्रथम चरण में हो जाए, उसके बाद जैसे ही वो वो उसके बाद फिर क्या होगा कि माताजी का चुनाव है सुल्तानपुर से, तो माताजी का चुनाव खराब ना हो जाए इसीलिए उन्होंने चुप्पी साथ रखी है।
बिल्कुल। हम्म। हम्म। चुप्पी साध रखी है।
भाई टिकट की घोषणा ही तो हुई है, सिंबल अभी थोड़ी मिला है, तो वहां तो पर्चा बाद में दाखिल किया जाएगा।
हम्म।
अगर कोई क्रांति करने का मन मिजाज है तब तो वो कुछ बोलेंगे और उस दशा में मेनका गांधी की टिकट भी फंस जाती है।
हम्म। हम्म।
लेकिन ऐसा लगता नहीं है कि वो कुछ बोलने जा रहे हैं। वो इस बात को स्वीकार कर चुके हैं और मेनका गांधी ने जो पहली प्रतिक्रिया दी है दो दिन पहले, उसमें भी यही लग रहा है पार्टी का निर्णय है। तो संभवतः वरुण डिस्टर्ब नहीं करना चाहते हैं अपनी माँ को। वो एक ही जगह दिल्ली में बहुत स्थिर से रह रही है, वो सब कुछ सेटिंग गड़बड़ा जाएगा, कहाँ घर खोजें कहाँ क्या, पार्टी अगर टिकट काट लेती है कुछ होता है। वैसे वो BJP की टिकट पे चुनाव जीत जाएंगी और सुल्तानपुर और पीलीभीत में वो ये परिवार बार बार जीतता रहा है तो सांसद बनने में दिक्कत नहीं आएगी। तो वरुण का फैक्टर जो है वो तो थोड़ा कट रहा है, तो इसीलिए अंत में रह जाते हैं राहुल और प्रियंका गांधी, और कोई दूसरा उम्मीदवार नहीं है जिस पर विचार चल रहा है, इन्हीं दोनों पर विचार चल रहा है। समय आने का इंतजार है और भारतीय जनता पार्टी को पता है कि ये बहुत आसान सीट नहीं होगी, बावजूद इसके कि देश भर में कमजोर है कांग्रेस, और इसीलिए उन्होंने एक दो उम्मीदवार बचा कर रखे हैं।
क्या ये भी समीकरण बन रहा है कि भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर रायबरेली से क्या वरुण गांधी ताल ठोक दें आने वाले वक्त में, अगर प्रियंका गांधी वहां से लड़े, भारतीय जनता पार्टी ये चाहे कि उनके आगे उनको हराने के लिए वरुण गांधी को आगे कर दिया जाए?
देखिए, एक बात बहुत स्पष्ट है, वरुण गांधी ऐसा नहीं करेंगे। वरुण गांधी नहीं चाहते हैं कि पार्टी के लिए, और ये उनसे नाराज़गी जो है पार्टी में, उसकी एक वजह ये भी है कि अपने परिवार के खिलाफ वो उतरे मैदान में, वो ये नहीं चाहते हैं और उन्होंने बार बार मना भी किया है।
हम्म।
पार्टी वाले चाहते थे लेकिन उन्होंने मना किया है, तो वो इस क्लैश के लिए तैयार नहीं होंगे।
यानी कि वो वो समझदारी राजनीतिक तौर पर हो या फिर सामाजिक तौर पर हो, पारिवारिक तौर पर हो, नजर आती है वरुण गांधी में।
नहीं, पर बहुत से परिवार हैं एक दूसरे के खिलाफ खूब बोल रहे हैं, राजनीति सब कुछ करा देता है।
नहीं। <laughs> नहीं, इसीलिए कह रहा हूं कि वरुण गांधी इस मामले में एक अलग हीरा नजर आते हैं।
तो आप क्या कहेंगे? हाँ, एक एक शालीनता है और उसको वो ओढ़े रखना चाहते हैं।
हाँ।
और देखिए, आखिर में ये बात भी बहुत ज़रूरी है दर्शकों को जानना कि बहुत से कैंडिडेट हैं आजकल, बहुत ज़्यादा फिर से नूपुर शर्मा का नाम सामने आने लग गया है।
हम्म।
बीच में तो एकदम गायब हो गई थी और फिर से अचानक से वो चर्चा में है, वो आपको घटना याद ही है, उसके बाद से वो अंडरग्राउंड हो गई थी।
गायब हो गई थी। हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो बहुत से नाम है प्रियंका गांधी के खिलाफ उतारने के लिए। अब अमेठी से तो स्मृति ईरानी है ही, प्रियंका गांधी के खिलाफ खोजना पड़ेगा। मनोज पांडे हैं जो कि अभी हाल हाल भारतीय जनता पार्टी में गए हैं, समाजवादी पार्टी से, बहुत निकटतम करीबियों में से थे।
हम्म।
और वहाँ कहा जाता है कि ब्राह्मण ठाकुर समुदाय की आबादी 20 से 25 फीसदी के बीच में है रायबरेली में।
हम्म।
तो ऐसे में उस तरह के कैंडिडेट्स की व्यवस्था करके रखी गई है, बस इंतजार प्रियंका गांधी का हो रहा है।
चलिए देखिए क्या होता है, कैसरगंज में क्या होता है, रायबरेली में क्या होता है, या फिर तमाम और जो कुल पांच सीटें हैं जिन पर भारतीय जनता पार्टी को यूपी में कैंडिडेट्स उतारने हैं, उन पर किन कैंडिडेट्स को उतारा जाता है, इस बात का इंतजार रहेगा। खास तौर पर कैसरगंज की सीट हो गई, brijbhushan singh को टिकट दिया जाता है या नहीं दिया जाता है, इस पर रहेगी निगाह।